संगत जी प्रेमानी बोला दंडंकार जी। सतगुरु मिले तो सब मिला,नहीं तो मिला ना कोई। मात पिता सुध बांधवा ये तो घर घर होई। कि सतगुरु मिलते तो फिर सब कुछ मिल जाता है। बस हमारा विश्वास होना चाहिए सतगुरु के पावन चरणों में। सतगुरु जैसा इस दुनिया में और न कोई मीत है। प्रीत जहां की झूठी साधो साची गुरु की प्रीत है। मानव तन की इस जीवन की गुरु के कारण जीत है। गुरु बिना यह जन्म अमोलक यूं ही जाता बीत है। सतगुरु के कारण ही मन में गूंज रहा संगीत है। कई हरदेव गुरु कृपा से गूंगा गाता गीत है। तो ये अपनी महिमा गवा लेता है। हम सब गूंगे ही तो थे, जब तक हमने परमात्मा को जाना नहीं था तब तक कहां बोलना आता था। गुरु ने ज्ञान दिया, परमात्मा के दर्शन करा दिए, यही निरंकार है, देख लो इसको, जुड़ जाओ, कनेक्ट हो जाओ इस पावर हाउस के साथ में, सर्वशक्तिमान ईश्वर के साथ में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान शरीफ में लोग पढ़ते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कि शुरू करो खुदा का नाम लेके। तो आज सतगुरु ने हमें खुदा ही दे दिया, ये nirankari दे दिया, पूरी सृष्टि का मालिक, तू मालिक तू खालिक मेरा, तुझ आगे अरदास करूं, तन मन धन सब तेरी माया अर्पण सारी रास करूं। तू ही मात पिता है सबका, बच्चे वाले तेरे हैं, तेरी दया दृष्टि है तो घर सुखों के डेरे हैं। अंत न तेरा जाने कोई, तेरा रूप न्यारा है, तू ऊंचा है सबसे ऊंचा, तेरा एक सहारा है। अपनी हद और अपनी हालत तुमसे रोशन सारी है, अवतार दास तेरे दासों का चरणों पर बलिहारी है। कृपा निदान, कितनी बड़ी कृपा की है मालिक कि तू मुझे मिल गया। जिसको खुदा मिल गया ना, उसको सब मिल गया, पूरी कायनात मिल जाती है। लेकिन होता क्या है कि हमारे विश्वास में कमी आ जाती है। हम परमात्मा पे कभी-कभी विश्वास नहीं कर पाते हैं, क्योंकि जो हमारा मन है ना, ये माया का दीवाना है, ये माया के पीछे भागता है। आकर्षण मन को पसंद है, क्योंकि मन का निर्माण हुआ है माया से। तो ये सदगुरु क्या करते हैं, इस मन को अमन कर देते हैं। अमन कहते हैं निराकार को, कि जहां पर मन ही नहीं है, मन के पार चले जाओ, निरंकार में चले जाओ। तो प्यारी साध संगत जी, सदगुरु हमारे मन को ही मिटा देते हैं। मन बेचे सतगुरु के पास, तिस सेवक के कारज रास। तो यहां पर एक सौदा है कि मन को गुरु को दे दो। गुरु की मति बसे जो मन में अदना आला हो जाए। गुरु की मति क्या है? गुरु की मति है ये निरंकार। वचन गुरु का जो हम माने, गुरु की रत हो जाएगी, स्वतः हरि का सिमरन होगा, दुर्मति पास न आएगी। गुरु वचन है ज्ञान गुरु का, निरंकार इसका नाम, मान के आप तरे कुल तारी, यम राज भी करे सलाम। इच्छा माने निरंकार की, सदगुरु पर विश्वास करे, कहे अवतार सदा हो सुखिया, देवलोक में वास करे।
प्यारी साध संगत जी, देवलोक तो साथ की संगत है, गुरु बिठा देता है, सत्संग सेवा सिमरन दे देता है। और जो आप जी ने आज टॉपिक दिया है सेवा, तो प्यारी साध संगत जी, सेवा सेल्फलेस सर्विस एक्चुअली है क्या? तो दास भी इसकी गहराई में जब पहुंचा, जब गुरु ने बताया, ज्ञान दिया, तो ज्ञान लेने के पहले हम कर्म करते थे। हम किसी की अगर सेवा करते थे तो वहां पर एक भाव होता था कि मैंने सेवा की, मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, एक कर्तापन था। लेकिन जब ज्ञान हो गया ना, तो फिर ये बात समझ में आई कि तू करता है जगत का, तू सबका आधार, कि सेवा तो तू ही करवा रहा है, मुझमें कहां शक्ति है सेवा करने की, तू तो चुन लेता है सेवा करने के लिए। सेवा करने वाले ही सेवा का आनंद लेते हैं। सदगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज जी का वाक्य है कि जो सेवा करते हैं ना, उनको ही सेवा के बारे में पता होता है कि सेवा महान है, गुरु सिख की शान है, आन बान शान है, और सेवा से दो जहां में आई बहार है। पूरी सृष्टि में हम देखें तो सृष्टि का जर्रा जर्रा सेवा कर रहा है। परमात्मा ने सबको सेवा में लगा दिया है। हम जब सवेरे उठते हैं ना, बोलते हैं गुड मॉर्निंग धन निरंकार जी, तो उस वक्त हम देखते हैं कि सूरज निकलता है। जब सूरज निकलता है तभी तो बोलते हैं गुड मॉर्निंग। तो सूरज आया सेवा करने के लिए। निरंकार ने सूरज को सेवा दी कि जाओ दुनिया में सबको उठाओ, प्रकाश फैलाओ। फिर ये हवा है, पानी है, पूरी कुदरत, पूरी कायनात सेवा कर रही है। परमात्मा, प्रकृति, प्राकृतिक और हम प्राणी सब सेवा में लगे हुए हैं। संपूर्ण अवतार वाणी में शहंशाह जी समझाते हैं कि सतगुरु का जो प्यारा सेवक पाले गुरु के पांच इकरार, सतगुरु का जो प्यारा सेवक रहे निमाना सेवादार, सतगुरु का जो प्यारा सेवक भक्तों का करता सत्कार, सतगुरु का जो प्यारा सेवक गुरु संगत से करता प्यार, सतगुरु का जो प्यारा सेवक संतों का यश गाता है, कहे अवतार गुरु अंतर्यामी देख उसे हर्ष आता है। तो हमने ऐसा प्यारा सेवक बनना है। सतगुरु हमें प्यारा सेवक बनाना चाह रहे हैं, लेकिन प्यारा सेवक होता कौन है? जो गुरु के डिसिप्लिन में रहता है। अब गुरु का डिसिप्लिन क्या है? गुरु का डिसिप्लिन तो एक ही है कि सारी मानवता की सेवा करो। मानवता की सेवा ही ईश्वर की पूजा है। सब में परमात्मा है, सब में निरंकार को देखो। गुरु सिख के ओठों पर अपने गुरु की सदा कहानी रहे कि गुरु की कहानी गुरु के कान से सुनता है, गुरु की आंख से देखता है। तो ये गुरु की जब हम सोच पकड़ लेते हैं ना, तो गुरु की सोच है निरंकार, यानी सब में निरंकार को देखना है। जब हमें ज्ञान दिया गया ना, तो हमारी नजर को बदल दिया गया।
कि सब में परमात्मा है। यो माम पश्यति सर्वत्र सर्वं च मयि पश्यति तस्याहं न प्रणश्यामि स च मे न प्रणश्यति। भगवान गीता में समझाते हैं कि सब में जो मुझको देखता है और मुझ में सबको देखता है वही ज्ञानी है। विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मणे गविहस्तिनः शुनि चैव स्वपाके च पंडिता समदर्शिनः। भगवान कहते हैं जो ज्ञानी होते हैं, जो पंडित विद्वान होते हैं, वो समदर्शी होते हैं, उनकी दृष्टि समदृष्टि होती है। तो ये ज्ञानी जो होते हैं ना, ब्रह्म ज्ञानी, ब्रह्म जाने सो ब्राह्मण, जो ब्रह्म में रमण करता है, जिसने इस ब्रह्म निराकार को जान लिया है वही तो ब्राह्मण है, वही पंडित है, वही विद्वान है, वही ज्ञानी है। भगवत गीता में भगवान कहते हैं चतुर्विधा भजन्ते माम जना सुकृत्नो अर्जुन, आर्तो जिज्ञासुरर्थार्थी ज्ञानी च भर्तर्षभ। हे अर्जुन, मेरे चार भक्त होते हैं, आर्त, अर्थार्थी, जिज्ञासु और ज्ञानी। तो भगवान कहते हैं कि जब आर्त भक्त मुझे कब याद करता है? जब उसको 104 डिग्री की बुखार आएगी तो बोलेगा राम राम, अल्लाह अल्लाह। वो जो भगवान को मानता है उस रूप में भगवान को याद करेगा। एक होता है अर्थार्थी। अब अर्थार्थी भक्त सौदेबाजी करेगा, हे गणपति महाराज, गणेश जी, मुझे गाड़ी दे दो, बंगला दे दो, मैं आपकी भक्ति करने आऊंगा, मैं लड्डू चढ़ाने आऊंगा। हे माता वैष्णो दी जी, मुझे मेरा ये काम हो जाए, मेरे बैंक बैलेंस में इतना पैसा आ जाए तो मैं आऊंगा, फिर यहाँ पर भंडारा करूंगा। तो तमाम संसार में इस तरह की भक्ति होती है, यानी संसार की प्राप्ति के लिए, धन दौलत की प्राप्ति के लिए, माया की प्राप्ति के लिए सौदेबाजी हम भगवान से करते हैं। अर्थार्थी भक्त भगवान बता रहे हैं। उसके बाद फिर आगे ऊपर की श्रेणी आती है जिज्ञासु भक्त, कि जिसके मन में एक जिज्ञासा होती है कि मैं कहां से आया और कहां जाऊंगा। जब मैं मां के गर्भ में था उसके पहले कहां था, जब इस संसार को छोड़ के जाऊंगा तो कहां जाऊंगा, ये सूरज किसने बनाया, ये चांद किसने बनाया, ये धरती किसने बनाई, ये फूल में खुशबू कहां से आ रही है, तमाम वो सोचता रहता है, उसका एक साइंटिफिक माइंड होता है। लेकिन इसके बाद चौथा भक्त जो होता है, जो इस निराकार को जान लेता है, भगवान कहते हैं कि जो ज्ञानी भक्त है ना, वो मेरा ही रूप होता है। ब्रह्म ज्ञानी का सकल आकार, ब्रह्म ज्ञानी आप निरंकार, कि आप निरंकार होता है, क्योंकि जो मुझ निराकार को जान लेता है वो मेरा रूप हो जाता है। तो प्यारी साध संगत जी, हम सबको संत बना दिया गया, सदगुरु ने हमें सेवक बना दिया, और सेवक से बड़ी कोई डिग्री होती नहीं है। जो परमात्मा को जानता है ना, वही सेवक हो सकता है। क्योंकि संसार में अगर हम किसी के लिए कुछ करते हैं तो बदले में कहीं ना कहीं कुछ स्वार्थ होता है। स्वार्थ लाग करे सब प्रीति, इस दुनिया की यही रीति।
संसार का मतलब होता है स्वार्थ। यदि संसार में अगर हम किसी के लिए कुछ अच्छा भी कर रहे हैं ना, तो मन में कहीं ना कहीं एक खुदगर्जी होती है, एक लालसा होती है कि मैं ये कर रहा हूं तो इसके बदले मेरा ये फायदा होगा। बट यहां पर जब बात आती है सेल्फलेस सर्विस की, तो सेवा क्या है? सेवा तो वही है कि जहां पर कोई कामना नहीं है, कोई इच्छा नहीं है, निष्काम निरीक्षित तन मन धन तीनों से ऊंची वह सेवा कहलाती है जो होती निष्काम निरीक्षित सतगुरु के मन भाती है। देश काल और समय मुताबिक जो सतगुरु चलाता है, गुरु की आज्ञा सिर पर रख के गुरसिख चलता जाता है। मानव जग में गुरसिख पाता, दरगे में भी हो परवान, कहे अवतार की हर पल उसका रखवाला हो या भगवान। संसार जी समझा रहे हैं कि निष्काम निरीक्षित सेवा कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचनम। यही बात भगवत गीता में भगवान कृष्ण समझा रहे हैं दूसरे अध्याय में कि जब वहां पर संग्राम, जो महाभारत का एक सीन है, हम सब ने देखा है कि जब अर्जुन वहां पर लड़ने से मना कर देता है कि मैं नहीं लड़ूंगा, फिर वहां पर कर्मयोग की शिक्षा दी जाती है और कर्मयोगी वही होता है जो इस निराकार को जान लेता है। तो भगवान अपना दर्शन कराते हैं, अविनाशी रूप का, इस निरंकार रूप का वहां दर्शन कराया जाता है। और फिर पूरी टीचिंग भगवत गीता में 700 श्लोक है और 700 श्लोक के अंदर पूरा कर्मयोग की शिक्षा दी गई है। तो यहां पर सदगुरु भी हमें कर्मयोगी बना रहे हैं, क्योंकि हम भी इस संसार में जब आए तो हम भी हारे हुए थे, लेकिन गुरु ने सेवा दे करके हमारे जीवन में चार चांद लगा दिया। प्यारी साध संगत जी, हर संत का जीवन जब अपने हम बैकग्राउंड में जाते हैं, पिछले जीवन में जाते हैं, ज्ञान लेने के पहले का जीवन कैसा था और सेवा करने के बाद का हमारा जो प्रैक्टिकल जीवन अब है वो कैसा है, ये हम सब का अपना अपना एक्सपीरियंस है, अपना अपना अनुभव है। प्यारी साध संगत जी, सेवा करने से बरकत आती है। अगर हमने मानवता की सेवा की, और मानवता की सेवा कैसे करना है, तो बाबा हरदेव सिंह जी महाराज जी ने सेवा दल रैली में एक बात कही थी, दास को आज भी याद है कि sant nirankari mission के जो जवान हैं, ये सेवा दल के जवान हमारे भाई बहन हैं, ये केवल nirankari mission तक नहीं है, ये पूरे विश्व के लिए हैं, ये पूरी मानवता के लिए है। प्यारी साध संगत जी, हमें जो वर्दी पहनाई गई तो हमें सारे संसार के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई। ना हिंदू ना सिख ईसाई ना हम मुसलमान हैं, मानवता है धर्म हमारा, हम केवल इंसान हैं, हम हैं सेवादार, हम हैं सेवादार। तो हम कहते हैं कि हम सेवादार हैं, सारी मानवता के सेवादार हैं। अगर कोई रो रहा है, अगर हमारे संपर्क में कोई भी इंसान, भला ही उसने ज्ञान नहीं लिया है, लेकिन अगर हमारे संपर्क में आया तो हमने उसको हंसाना है, क्योंकि सब में निराकार है, सब में मेरा सतगुरु विराजमान है। गुरु की नजर से देखना है। सोच बदलेंगे तो सितारे बदल जाएंगे और नजर बदलेगी तो नजारे बदल जाएंगे। तो गुरुसिख की सोच में निरंकार है, सब में परमात्मा को देखता है, सब में अपने गुरु को ही देखता है।
ईसा मसीह जी बाइबल में समझाते हैं कि जब मैं भूखा था, जिस, जिसने मुझे खाना खिलाया वो मेरे पास होगा। जब मैं प्यासा था, जिसने मुझे पानी पिलाया वो मेरे पास होगा। बाइबल में भी सेवा का संदेश दिया जा रहा है, यानी कि अगर कोई तकलीफ में बंदा है, अगर हम एक निष्काम निस्वार्थ भाव से एक हेल्प करते हैं, हेल्प मतलब एक सेवा, क्योंकि संसार में हेल्प करने का मीनिंग अलग होता है, लेकिन जो गुरसिख होता है वो सेवा करते हैं, सबको हंसाते हैं, सबको खुशियां बांटते हैं। तो आज हमें भी सेवादार बनाया गया है और सेवा से ही चेहरे पे मुस्कान आती है, सेवा से ही हंसी खुशी मिलती है, सेवा से ही चेहरे पे नूर आता है, रौनक आती है। तो सेवक जो होते हैं हर पल तैनात होते हैं। हम देखते हैं ना कि जब बॉर्डर में इंडियन आर्मी, जब उसको एक आदेश आता है कि अब युद्ध का टाइम हो गया है, अब लड़ाई चालू हो गई है, तो उनके कमांडर आदेश देते हैं, तो जो आर्मी होती है फिर वो युद्ध करने के लिए निकल जाती है। उनको एक ऑर्डर मिल गया कि अब युद्ध करना है, तो कितना भी टाइम हो, चाहे वो आधी रात में उनको एक कमांड आ गया तो युद्ध करने निकल जाएंगे। वो, वो कुछ नहीं देखते हैं, कुछ नहीं पूछते हैं, बस एक आदेश आया तो आदेश आया। इसी प्रकार जो सतगुरु के सेवादार होते हैं तो सतवचनी होते हैं, हनुमान जी की तरह। हनुमान जी को आदेश आ गया कि माता सीता की खोज करना है, सतवचन करके वो निकल गए। उनको पता है कि करना तो निरंकार ने है, सेवा तो स्वयं गुरु कर देता है, हम तो माध्यम है। ये गुरु चुनता है, हमें तो निमित्त मात्र बना लेता है। ऐसा लगता है कि सेवा मैं कर रहा हूं, ये मेरी भूल है, ये मेरी गलतफहमी है। अगर मैं ऐसा सोचता हूं तो ये मैं गफलत में हूं। सेवा तो आप निरंकार करता है, गुरु करता है। तो जो गुरु का सेवक होता है ना, गुरु का सेवक सेवा से न आंख चुराया करता है, गुरु का सेवक सेवा में जी जान लगाया करता है। सेवक तो सेवा का अवसर सदा ढूंढता रहता है, सेवा मिल जाए तो खुद को भाग्यशाली कहता है। धूप छांव व सर्दी गर्मी से ना सेवक डरता है, सेवा में रहता है आगे पीछे पग ना धरता है। गुरु का सच्चा सेवक जग में काम सभी के आता है, मानवता की सेवा करके मानव धर्म निभाता है। गुरु के सेवक को ना होती यश की भी अभिलाषा है, कह हरदेव कभी ना मन में फल की रखता आशा है। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचनम, भगवत गीता कर्म योग। और यहां भी बाबा हरदेव सिंह जी महाराज जी कर्म योग बता रहे हैं कि कह हरदेव कभी ना मन में फल की रखता आशा है, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचनम, कि कर्म करो, फल की आशा कभी मत करना।
इंसान के हाथ में केवल कर्म है। कर्म प्रधान विश्व करी राखा, जो जस करे सो तस फल चाखा। कि इंसान केवल कर्म कर सकता है, फल सदगुरु के हाथ में है, निरंकार के हाथ में है। जो गुरुसिख होते हैं, जो गुरु के हवाले हो जाते हैं, तो गुरु फिर वही करता है जिसमें गुरुसिख का भला होता है। अब अगर हमारे कोई छोटा बेबी होता है ना, बच्चा, दो तीन साल का बच्चा होता है, अगर वो बच्चा हमसे कुछ ऐसी डिमांड करता है जो बच्चे के लिए लाभदायक नहीं है, वो बच्चे को तकलीफ देने वाली है, तो क्या हम बच्चे को देंगे? कभी नहीं देंगे। इसी प्रकार हम जब निरंकार से कोई अरदास करते हैं, कुछ डिमांड करते हैं, कुछ मांगते हैं, और अगर वो पूरी नहीं हो रही है, मतलब उसमें हमारा भला नहीं है। सदगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज जी ने कहा कि हमारी इच्छाओं की पूर्ति ना होने में ही हमारी भलाई छुपी होती है। हम बहुत सर पटकते हैं कि मेरा काम नहीं हो रहा है, मैं ये चाह रहा हूं, मैं इतने टाइम से ज्ञान लिया हूं, मैं इतना सत्संग करता हूं, बहुत सेवा करता हूं, मैं सिमरन भी बहुत करता हूं, लेकिन मेरा काम नहीं हो रहा है। वो काम कैसे होगा? क्योंकि उस काम में भलाई नहीं है। ये निरंकार है, अंतर्यामी है, सब जानता है। हम कहते हैं कि तीन लोक नौखंड में गुरु से बड़ा न कोई, करता करे ना कर सके गुरु करे सो होई। तो गुरु करेगा ना, लेकिन गुरु पर विश्वास कितना है कि काम नहीं हो रहा है तो गुरु की मर्जी है। प्रभु की रजा में जिनका पूरा ईमान है उनके लिए जिंदगी आसान है। तो क्या हम प्रभु की रजा में जी रहे हैं? जो सेवक होते ना, सेवादार, वो प्रभु की रजा में रहते हैं। जो हो गया अच्छा हो गया। यमी नव्यते पुरुषम पुरुषर्षभ सम दुख सुखम धीरम सो अमृताय कल्पते। भगवत गीता में भगवान कहते हैं कि जो सम रहता है, एक रस रहता है, चाहे सुख आए दुख आए, हानि मिले लाभ मिले, एक रस, कैसी भी हो परिस्थिति, एक जैसी हो मनोस्थिति। तो गुरुसिख जो होते हैं कभी डावाडोल नहीं होते। लेकिन अगर हमारा विश्वास कमजोर है तो फिसल जाते हैं वे लोग जिनके ईमान डगमगाते हैं, उसूलों के पक्के लोग इतिहास बनाते हैं। जो गुरु के सेवक होते हैं ना, गुरु पे अटूट विश्वास रखते हैं। ये निरंकार है, सारी दुनिया को दे रहा है, पूरी सृष्टि का मालिक है, तो मैं तो इसका बच्चा हूं, इसका सेवादार हूं। तो माँ बाप बच्चों के लिए हमेशा अच्छा ही करते हैं। सेवक के लिए सदगुरु हमेशा अच्छा ही करता है, लेकिन सेवक को डिसिप्लिन में रहना है। गुरु जो चाहते हैं वो हमें करना पड़ेगा। गुरु चाहते क्या हैं? गुरु चाहते हैं कि सारी मानवता से हम प्रेम करें, सारी मानवता की सेवा करें। यह पहला सबक है किताब हिदा का कि मखलूक सारी है कुनबा खुदा का। अव्वल अल्लाह नूर पाया, कुदरत के सब बंदे, एक नूर ते सब जग गुज्जे कौन भले को मंदे। कि सब अपने हैं, भाव हो अपनत्व का, मिलवर्तन और एकत्व का, कि सारी धरती हमारी है, जो सब कुछ जोड़ता है। धर्म जोड़ता है, तोड़ता नहीं। बाबा हरदेव सिंह जी महाराज जी की लाइन है, peace not pieces, let's work for it. ये सदगुरु बाबा जी का थॉट्स है कि भागो, रन फॉर वननेस। बाबा जी 36 साल भागते रहे, मानवता के लिए भागते रहे। सदगुरु स्वयं सेवाएं करते हैं, करके दिखाते हैं। 36 साल बाबा हरदेव सिंह जी महाराज जी ने खुद मानवता की सेवा की, दिन रात एक कर दिया। बाबा जी के जब हम दर्शन करते तो प्यारी साध संगत जी, वो नूर शब्दों में हम नहीं बयां कर सकते। हम सभी ने बाबा जी को देखा है। बाबा जी जहां भी गए, जिस सिटी में गए, जिस देश प्रांत में गए, विश्व के कोने कोने में गए, तो लोग उनके दीवाने हो गए। ऐसी दीवानगी देखी नहीं कहीं। तेरे जैसा प्यार कहां, प्रेम का मसीहा कि एक नजर बाबा जी जब देखते थे ना, जिस पर नजर पड़ गई उसकी लाइफ बदल गई। तेरी एक नजर बाबा जी, तेरी एक नजर न जाने क्या से क्या कर दे, पड़े जो रंग पे उसको भी बादशाह कर दे। बाबा जी की नजर जिस पे पड़ गई, सदगुरु आप निरंकार है। सदगुरु कोई शरीर नहीं होता है। आज हम सदगुरु माता सुदीक्षा जी को हम शरीर ना माने। सदगुरु देह का नाम नहीं है, सदगुरु होता ज्ञान है। सतगुरु को एक देह समझना भूल है, अज्ञान है। वचन गुरु का गुरु होता है, गुरु वचन का पालन हो, गुरु की शिक्षा ही गुरु है, गुरु की शिक्षा धारण हो। गुरु का पहला वचन या यही प्रभु निरंकार है। पल पल दमछिन जोड़े रखना इससे मन की तार है। गुरु हरि ये एक है, इनमें भेद न किंचित भाई है। कहे हरदेव युग युग से अटल यही सच्चाई है कि गुरु निरंकार एक है और ये निराकार रूप में सतगुरु हर पल हमारे साथ रहता है। जब कभी हम मायूस होते हैं तो ये गुरु हमें संभालता है। कभी-कभी माया का अटैक होता है, क्योंकि माया बहुत प्रबल है, सबके साथ ऐसा होता है, दास के साथ भी ऐसा होता है। दैवी ही योसा गुणमयी मम माया दुरत्या मामे भी प्रपद्यन्ते माया में ताम तरन्ते। बहुत बढ़िया श्लोक गीता का दास ने पढ़ा। ये दास ने पूरी गीता पढ़ी, तो गीता पढ़ के बहुत बहुत कभी-कभी हंसी भी आती है कि ज्ञान लेने के बाद गीता समझ में आई। पहले तो पढ़ते थे तो कुछ समझ में आता नहीं था, लेकिन जब ये ब्रह्म ज्ञान हो गया उसके बाद जब गीता पढ़ते हैं तो पूरी बात समझ में आती है। तो भगवान कहते हैं कि दैवी ही योसा गुणमयी मम माया दुरत्या मामेव ये प्रपद्यन्ते माया में ताम तरन्ति ते। कि अर्जुन मेरी माया बहुत कठिन है, ये बड़े बड़े ज्ञानियों को भी चकमा दे देती है। बड़े बड़े ऋषि मुनि इसके चपेटे लपेटे में जाते हैं। ये सूक्ष्म अहंकार से कोई बचता नहीं है। ये माया सब पे हावी होती है, सब पे अटैक करती है। जितना हम परमात्मा के पास जाते हैं ना, जब निरंकार से जुड़ते हैं, भक्ति करते हैं, उतना ही माया हमारे ऊपर हावी होती है। यानी हमारी टेस्टिंग भी करती है कि तुम भक्ति कर रहे हो तो फिर माया आती है हमको पीछे धकेलने के लिए। लेकिन भगवान कहते हैं कि जिस पर मैं कृपा कर देता हूं वो इस माया से ऊपर उठ जाता है। क्योंकि कर्म योग की बात आ रही है ना कि हमारा योग कहां पे है। क्या हम हर पल परमात्मा को याद कर रहे हैं? संतों ने कहा है कि श्वास श्वास सिमरो गोविंद, मन अंतर की उतरे चिंत, तजो सब ब्रह्म भजो पार ब्रह्म, कहे नानक अटल यही धर्म। अगर हर पल इस निरंकार के साथ लीव जुड़ी है तो फिर माया कोशिश करती है। संसार है, संसार का इफेक्ट पड़ता है, सब पे पड़ता है, ज्ञानियों पे भी पड़ता है। लेकिन ज्ञानी काटे ज्ञान से, अज्ञानी काटे रोए। संसार में तो लोग रोते हैं, लेकिन जो ज्ञानी होते हैं वो ज्ञान से, इस निराकार से। क्योंकि ज्ञान लेने के बाद गुरु ने बोला कि बेगमपुर में चले जाओ, ये संसार तो गमपुर है, दुनिया में रहोगे तो मुस्कुरा नहीं पाओगे। अभी जो दास मुस्कुरा रहा है, हंस रहा है, या संतों की ब्लेसिंग है, संतों का आशीर्वाद है। क्योंकि यहाँ पर हम बैठे हैं बेगमपुर में, बातें हो रही है गुरु निरंकार की, चर्चा गुरु की हो रही है। तो जब गुरु की चर्चा होती है, निरंकार की चर्चा होती है, तो प्यारी साध संगत जी, फिर उस वक्त हम बेगमपुर में होते हैं, हम निराकार में होते हैं। संत सदैव निरंकार में निवास करते हैं। जो डूबे हैं गुरु की मस्ती में, चार चांद लग जाते हैं उनकी हस्ती में। जिनकी लागी लगन गुरु नाम में, उनका दिया भी जलेगा तूफान में। प्यारी साध संगत जी, तो लगन लगाना है कि ऐसी लागी लगन कि मीरा हो गई मगन, वो तो गली गली हरि गुण गाने लगी। तो हमारी भी लगन ऐसी लग जाए, सदगुरु माता जी कृपा करना, हम सब की लगन वैसी ही लग जाए। हर एक संत का जीवन मीराबाई जी की तरह हो जाए, कबीरदास जी की तरह हो जाए। क्योंकि ज्ञान तो मीरा जी को भी यही निराकार दिया गया था, कबीरदास जी को भी यही ज्ञान दिया गया था। जितने भी संत महात्मा वली पीर पैगंबर भक्त जन संसार में आए, सबको यही ज्ञान दिया गया, यही निराकार। लेकिन वो कबीर हो गए, मीरा बन गए, हनुमान बन गए, तुकाराम जी बन गए, नामदेव, मुक्ताबाई जी बन गए। आज उनका नाम संसार ले रहा है, उनकी कहानियां पढ़ता है। लेकिन प्यारी साध संगत जी, आज सोचना है कि ज्ञान तो सेम है, तो क्या मैं तुकाराम बन पाया हूं? तुकाराम जी की हम स्टोरी सुनाते हैं सहनशीलता की, कितने सहनशील थे वो, उनके गधे में बिठाया गया, क्या क्या उनके साथ में नहीं किया गया, तो हम स्टोरी तो सुना देते हैं और अच्छा लगता है, सत्संग में हम बोल देते हैं तुकाराम जी के बारे में कितने सहनशील थे, हम ईसा मसीह जी के बारे में बोलते कितने सहनशील थे, उन्हें सूली पे चढ़ा दिया गया, लेकिन जिन लोगों ने सूली पे चढ़ाया उनके लिए वो दुआ कर रहे हैं। बाबा गुरबचन जी के बारे में हम बोलते हैं, कितने कितने संतों के बारे में हम बोलते हैं, उनकी जीवनी, उनकी लाइफ के बारे में बोलते हैं। लेकिन प्यारी साध संगत जी, क्या मेरा जीवन ऐसा बन पाया? दास तो सोचता है, अनिल तिवारी क्या तुम्हारा जीवन ऐसा बना? दास पहले तो अपने आप पे ही लेता है पूरी बात। Spoken words when not adopted action have no meanings. Baba ji ने बोल दिया कि भाई जो बातें अनिल तिवारी बोल रहे हो या कि जीवन में यूज कर रहे हो, अगर मैं ये जो बातें बोल रहा हूं, अगर ये मेरे जीवन में मैं इंप्लीमेंट में लेके आ रहा हूं, एक्शन में लेके आ रहा हूं, तो मैं फिर गुरु का सेवक हूं, फिर तो मैं सेवा कर पा रहा हूं। और अगर सबसे बड़ी सेवा तो यही है ना कि गुरु की बातों को अपने कर्म में ढाल लेना। ज्ञान कर्म में ढल जाए तो जीवन का श्रृंगार बने, बने बातों से बात तो फिर बात ही क्या है, मगर अफसोस की बातों से कुछ भी हासिल नहीं होता। मैं कितनी ही बातें कर लूं, यहाँ पे जो आज आधे घंटे का टाइम मिला है कि बातें कभी खत्म नहीं होती हैं। प्यारी साध संगत जी, जीवन में मोल है तो केवल कर्म का। कर्म की कीमत है, कर्मों की पूजा होती है। आज जिनकी पूजा हम कर रहे हैं, जितने भी संत महात्मा वली पीर पैगंबर, सारा संसार जिनको मान रहा है, उन्होंने कर्म किया, इस ज्ञान को जिया, इस निराकार को जिया, अपने जीवन में लाया, अपने फैमिली के अंदर। अगर मेरी वाइफ ने दो बात मुझे बोल दिया तो क्या मैं हंसते मुस्कुराते उसको सह नहीं सकता हूं? मैं सह सकता हूं, तब तो जाकर ज्ञान मेरे जीवन में है। अगर मेरी वाइफ ने मुझे दो बात बोला और मैंने उल्टे में चार बात बोल दिया तो मेरा ज्ञान कहाँ चला गया? फिर क्या, फिर निरंकार किधर गया? गुरु तो बोलता है भाई सहनशील बन जाओ। तो सेवा की शुरुआत तो घर से होती है। फॉलो अप, गुरु की बात को मान लो, गुरु जो बोलते हैं उसको मान लो, जीवन में ढाल लो, तब तो बात बन जाएगी। क्योंकि हमारा जो आसपास पड़ोस के लोग हैं ना, वो हमारे बारे में देखते हैं कि भाई ये बंदा nirankari है, ये तो सत्संग में जाता है, लेकिन इसे घर में झगड़े रोज होते हैं। जब देखो मियाँ बीबी के झगड़े ही होते हैं, तू तू मैं होती है, बाप बेटे के झगड़े होते हैं। तो प्यारी साध संगत जी, फिर खुद के बारे में सोचना पड़ेगा मुझे कि मैं तो सत्संग में जाता हूँ, रोज सत्संग करता हूँ, आज मैंने 20 साल से ज्ञान लिया हुआ है, तो सदगुरु हमें सहनशीलता का पाठ पढ़ा रहे हैं, तो क्या मेरे जीवन में सहनशीलता आई? पूछना है। क्योंकि हम आज हम सदगुरु माता सुदीक्षा जी के जब विचार सुनते हैं ना, तो माता जी के हर प्रवचन में एक लाइन दास सुनता है कि स्वयं को सुधारना है। माता जी कहती है कि अपने आप को सुधार लो, इस ज्ञान को कर्म में लेके आओ, बातें तो बहुत हो गई।
आज जब से हमने ज्ञान लिया तब से आज तक मैं बातें ही करता आ रहा हूं, लेकिन अगर मैं अनिल तिवारी की बात करूं तो अनिल तिवारी अगर आपने 20 साल से ज्ञान लिया तो 20 साल से कितना जीवन में यूज किया है इस ज्ञान को। प्यारी साध संगत जी, अगर मैं सेवादार हूं, गुरु ने मुझे सेवक बनाया हुआ है, तो मुझे इस ज्ञान को जीना पड़ेगा और ज्ञान से प्रचार, जो ज्ञान को कर्म में लाकर प्रचार करना पड़ेगा। इस ज्ञान का प्रचार तब होगा जब मैं अपने कर्मों से बात करूंगा। अभी बहन जी गीत गा रही थी ना कि सतगुरु ऐसा बनो nirankari कि जाने कर्मों से दुनिया सारी, कि मुझे कर्मों से दुनिया जाने, मैं ऐसा nirankari बन जाऊं, ये नहीं कि मैं केवल बातों से nirankari बन जाऊं। प्यारी साध संगत जी, nirankari बनना इस संसार का सबसे कठिन काम है। लाखों में कोई एक nirankari मिलेगा, लाखों में कोई एक जो गुरु ज्ञान पे चलता है। दास अपनी ही बात करता है, क्योंकि दास जब देखता है, सुनता है, तो आज भी ज्ञान लेने के बाद भी हम भ्रम भुलेखे में हैं, कहीं ना कहीं हम गुरु की बात को नहीं फॉलो कर पा रहे हैं, ज्ञान पे नहीं चल पा रहे हैं। तो फिर मैं सेवक कैसे हूं और फिर मैं कैसा सेवादार। तो प्यारी साध संगत जी, गुरु का जो सच्चा सेवक होता है, गुरु की बातों को मानता है, गुरु वचनों को मान के मन से जो सेवा की जाती है, सबसे उत्तम सबसे पावन वो सेवा कहलाती है, कि सबसे ऊंची वो सेवा कहलाती है अगर मैं गुरु के वचन को मानता हूं। प्यारी साध संगत जी, टाइम बिल्कुल अपने राइट टाइम पे पहुंच चुका है, आठ बजकर तीस मिनट हो चुके हैं। तो अब समय बोलता है कि अब आगे बात नहीं करना है। तो आज दास ने जो बातें बोली हैं, दास ने खुद के लिए बोली है। दास ने जब से ज्ञान लिया है तब से सुधरने का प्रयास कर रहा है। तो आप आशीर्वाद दीजिए कि दास के जीवन में जो भी कमी है, दास जो बोलता है, जो गुरु की बातें आप संतों को आज यहां पर बता रहा है, ये पूरी बातें दास के जीवन में आ जाएं, तब जाकर मैं एक सेवादार हूं, मैं गुरु के वचनों को मान रहा हूं। और फिर अंत में सतगुरु माता जी के पावन चरणों में दास सबके लिए अरदास करेगा कि परम पिता परमात्मा सब तेरी संतान, भला करो सबका प्रभु, सबका हो कल्याण। प्यारी प्यारी साध संगत जी, प्यार से बोलिए धन निरंकार जी।